नमस्कार, मैं रंजा सैनी और आप देख रहे हैं BijnorExpress. पिछले चार दिन से बिजनौर जिले में मौसम खराब है। पिछले दो दिन से तेज हवा के साथ बारिश भी हुई। इस बारिश ने जहां खेतों में गेहूं की फसल को गिरा दिया, वहीं किसानों के लिए यह आफत बन गई। पिछले तीन दिन में तिहत्तर एमएम बारिश मौसम विभाग ने दर्ज की। बारिश और हवा चलने से जिले में कई हजार हेक्टेयर गेहूं बर्बाद हो गया। बिना मौसम की बरसात से किसानों की खड़ी लहलहाती फसलों को काफी नुकसान हुआ है, जिससे किसानों की कमर टूट गई है। बिना मौसम के तेज हवा के साथ बारिश होने के कारण खेतों में खड़ी सब्जियां व गेहूं में भरा पानी व ज्यादा बारिश होने की वजह से खेतों में खड़े गेहूं गिर गए हैं, जिसकी वजह से गेहूं का काफी नुकसान हुआ है। किसानों का कहना है कि बिना मौसम के तेज हवाओं के साथ साथ काफी तेज बारिश भी हुई है, जिससे खेतों में पानी भर गया है, जिससे उनके लहलहाती फसलों को काफी नुकसान हुआ है। उनको काफी नुकसान हुआ है। बिना मौसम के बरसात के कई जगहों पर ओलावृष्टि भी हुई है, जिससे खेतों में खड़ी फसल खराब होने की कगार पर है और गेहूं की फसल को सबसे ज्यादा नुकसान हुआ है, क्योंकि गेहूं की फसल तैयार होने के कगार पर है। पकी पकाई गेहूं की फसल ज्यादा बारिश होने से गेहूं खेतों में ही गिर गए हैं। ज्यादा पानी भरने के कारण किसानों की सरकार से अपील है कि वह हमारी मदद करें और हमारे नुकसान की भरपाई करने की कृपा करें। BijnorExpress के साथ नसीम अहमद।
आपका?
अनीस।
कहाँ रहते हो आप?
यही अलीपुर है।
और ये जो <coughs> आपने खेत बोए हैं ये कहाँ पर है?
ये सहारनपुर के एरिया में लगता है।
अच्छा, सहारनपुर के एरिया में लगता है। तो आपका ये जो बारिश हुई है इससे कुछ नुकसान हुआ है?
हाँ जी, काफ़ी नुकसान हुआ है इससे तो।
जैसे कि?
ये फिर फसल खराब हो गई, उमसने लगे जब मतलब पेड़ में लोग आगे ना उमसने लगा पौधा। ज़्यादा पानी से।
अच्छा, तो अच्छा, ये बिना मौसम के बरसात ने आप लोगों किसानों की कमर तोड़ दी।
हाँ। कमर तोड़ दी, अनाज का भी बहुत नुकसान है और इसका भी।
तो अब आपकी सरकार से क्या मांग है?
सब्जी का भी। देख लो, मानव को दे सके तो जो भी कोई सहायता कर सके हमारी।
अच्छा, आपके सरकार से मांग है कि कुछ सहायता करी जाए हमारी। चलिए, धन्यवाद। आपका?
हमारा नाम जगदेव है।
कहाँ पर रहते हैं आप?
हम पुरुषोत्तमपुर में रहते हैं।
<coughs> जो आपके खेत बोआए हुए ये कहाँ पर है?
ये पुरुषोत्तमपुर में ही है।
तो ये जो बिना मौसम के जो बारिश हुई है इससे आपका कुछ नुकसान हुआ है?
भाई बहुत नुकसान हुआ।
तो आपकी क्या मांग है?
अरे भाई कोई भी सरकार से जो ही हमें थोड़ी बहुत मदद मिलेगी तो ठीक है।
चाहते हो आपकी मदद मिल जाए आपको?
हाँ, ये तो चाहे ही हर आदमी चाहेगा कि भाई थोड़ा सहारा मिल जावे।
<coughs> अच्छा, बिना मौसम के जो बारिश हुई है इससे किसानों को फर्क पड़ा है कुछ?
बहुत सब्जी वालों को ज़्यादा नुकसान हुआ है।
और जैसे गेहूं वगैरह लहरा रहे हैं वो गिर गए हैं, उनका कुछ नुकसान?
हाँ, उन्हें भी तो बहुत नुकसान हुआ है।
जो गेहूं गिर चुके हैं, जैसे आप लोग किसान हैं, गे- गेहूं नीचे गिर गए हैं, उनमें वो उड़ जाएंगे या उन खराब हो जाएंगे?
नहीं उठेंगे वे, नहीं उठेंगे बिल्कुल नहीं उठेंगे, खराब हो जाएंगे वे।
वो जो गिर गए हैं वो खराब हो चुके हैं सभी।
नीचे पानी था ना, नीचे पानी था।
आप पानी से ख़राब हो जाते हैं।
पानी से खराब हो जाएगा।
जो आपकी सब्ज़ी वगैरह है ये?
ये भी आधी सूख जाएगी। अब धूप निकली है, सब मुरझा रही है, देख लो इधर को, सब मुरझा गई है, सूख जाएगी।
चलिए धन्य आपकी सरकार से मांग है, क्या मांग है?
अरे जो भी हमें मदद दे, में सरकार मदद देगी तो हमारा तो आगे की फ़सल बोलेंगे दोबारा हम।
चलिए धन्यवाद।
बिजनौर की सभी ताज़ा खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को बेल आइकन पर क्लिक कर सब्सक्राइब करें।